नमस्कार, मैं हूं नंदनी, आप देख रहे हैं ThePhuljhari. उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव का समय जैसे जैसे नजदीक आ रहा है, राजनीतिक दलों में नए चुनावी दोस्त बनाने की कवायद तेज हो गई है। ऐसे में एक दोस्ती को लेकर राष्ट्रीय लोक दल के मुखिया जयंत चौधरी इन दिनों कश्मकश में हैं। इसकी वजह है कि पिछले चुनाव से RLD का गठबंधन समाजवादी पार्टी से था, जो अब तक बरकरार है। लेकिन इस गठबंधन में एक दिक्कत है, क्योंकि कांग्रेस भी RLD से गठबंधन की कोशिश में जुटी है। कांग्रेस नेतृत्व ने मध्यस्थता के लिए हरियाणा के एक युवा नेता को लगाया है। सिर्फ इतना ही नहीं, कांग्रेस ने गठबंधन के लिए RLD का राज्यसभा की एक सीट समेत कई प्रस्ताव दिए हैं। स्थिति यह है कि RLD तय नहीं कर पा रहा कि वह किसके साथ मैदान में उतरे। RLD यह आकलन करने में जुटी है कि किसके साथ दोस्ती से उसको कितना नफा होगा और कितना नुकसान। यानी एक तरीके से देखा जाए तो इस राजनीति की मित्रता में किस मित्र से ज्यादा फायदा होगा। लेकिन कांग्रेस जैसा राष्ट्रीय दल और सपा जैसा यूपी में मजबूत दल RLD से गठबंधन की कोशिशों में क्यों जुटी है? आखिर इसका कारण क्या है और RLD की यूपी के किस इलाके में पकड़ है? पश्चिमी यूपी का किसान मजबूत है, वहां की राजनीति भी किसानों की चौपाल से होकर निकलती है। किसान नेता के रूप में पश्चिमी यूपी से चौधरी चरण सिंह यूपी के मुख्यमंत्री से लेकर देश के प्रधानमंत्री तक बने। छोटे चौधरी अजीत सिंह भी लंबे समय तक पश्चिम यूपी से किसान और जाटों के चहेते रहे हैं। पश्चिम यूपी से RLD की बड़ी ताकत जाट और मुस्लिम का समीकरण था, जो कि मुजफ्फरनगर दंगों के बाद दो ध्रुवों में बट गया। इसका नतीजा था कि RLD 2012 में अकेले चुनाव लड़ी थी, लेकिन उसने सिर्फ एक सीट से ही संतोष करना पड़ा। हालांकि पिछले कुछ समय से समीकरण बदले हैं और किसान आंदोलन का समर्थन करने के बाद किसान नेता नरेश टिकैत ने न सिर्फ जयंत को मंच दिया, बल्कि ये भी कहा कि चौधरी अजीत सिंह को हराना हमारी गलती थी। अब किसान और जाट का पुराना समीकरण फिर से RLD के पक्ष में दिखने लगा है। पश्चिमी यूपी में जाट और किसान के साथ मुस्लिम आबादी का भी बहुलता है। ऐसे में यदि RLD अपने पुराने साथी एसपी के साथ विधानसभा चुनाव लड़ता है तो जाट और किसान के साथ मुस्लिम वोट भी गठबंधन के पक्ष में होगा। इसका ट्रेलर साल 2018 के उपचुनाव में RLD देख चुकी है। 2018 में यूपी में हुए चार सीटों के उपचुनाव में इस गठबंधन ने गोरखपुर, फुलपुर और कैराना और नूरपुर में बीजेपी को हराया था। किसान आंदोलन के बाद पश्चिमी यूपी में जयंत चौधरी की स्थिति और मजबूत हो गई है। एसपी के साथ गठबंधन में RLD और इसका फायदा मिलने की संभावना ज्यादा है। एसपी ने साथ गठबंधन में RLD के नुकसान सिर्फ सीटों को होगा। सूत्रों के माने तो RLD ghathbandhan में एसपी और 40 से ज्यादा सीटें मांग रही हैं, जबकि एसपी जैसे अधिकतम 25 सीटें देने के पक्ष में है।
इसके लिए पहले RLD 2012 में कांग्रेस के साथ मिलकर विधानसभा चुनाव लड़ चुकी है। तब RLD ने आठ सीटें जीती थी। ताज़ा हालत में कांग्रेस से चुनावी दोस्ती करने के RLD प्रमुख को तत्कालीन फायदा राज्यसभा सीट और प्रियंका गांधी के चेहरे के रूप में मिलेगा। साथ ही पंजाब में होने वाले चुनाव में भी कांग्रेस RLD को कुछ सीटें दे सकती है। आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहे और हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।